आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello everyone, question है a cannon of mass 150 kilogram shoot a cannon ball of 1.5 kilogram which goes with a velocity of 60 meter per second. The cannon will recoil with the speed of. यहाँ पर हमें क्वेश्चन में क्या है कि एक कैनन है जिसका कि मास गिवन है हमें 150 किलोग्राम और वो एक कैनन बॉल को शूट करती है जिसका भी मास हमें गिवन है 1.5 किलोग्राम और वो कैनन बॉल जाती है 60 मीटर पर सेकंड से आगे की साइड में। तो हमें बताना है कि कैनन किस स्पीड से रिकॉइल होगी। अब जैसे ये हमारे पास में एक कैनन है यहाँ पर ग्रीन कलर में और ये पर्पल कलर में हमारे पास में है कैनन बॉल। इसका कैनन का मास हमें गिवन है यहाँ पर 150 किलोग्राम और इसका कैनन बॉल का मास गिवन है 1.5 किलोग्राम। अब इनिशियली इनके ऊपर कोई और एक्सटर्नल फोर्स एक्ट नहीं कर रहे, मतलब इस वाले पूरे सिस्टम के ऊपर बाहर से हमने कोई फोर्स लगाया नहीं है और ये इनिशियली ये वाला पूरा सिस्टम रेस्ट के अंदर भी है और सिस्टम रेस्ट के अंदर है मतलब इसका क्या है पूरे का मोमेंटम जीरो है, P इक्वल्स टू जीरो। अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि ये वेलोसिटी जब आ, मतलब अगर ये कैनन बॉल बाहर निकली, मतलब ये शूट हो गया कैनन से, तो वो जा रही है 60 मीटर पर सेकेंड से। मतलब अगर जैसे हम डायग्राम माने ये वाला, तो इसके अंदर क्या है, ये बुलेट बाहर, ये कैनन बॉल बाहर निकल गई जो कि जा रही है अब आगे 60 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से। ये आगे की साइड में गई 60 मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी से। तो अब हमें ये बताना है कि ये कैनन किस वेलोसिटी से रिकॉइल होगा, मतलब ये किस वेलोसिटी से पीछे की साइड में जाएगा। अब अगर हम इस वाली पूरी सिचुएशन को देखें तो इसके ऊपर कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, बाहर से हमने कोई फोर्स लगाया नहीं है ये सिचुएशन के अंदर, तो क्या है लीनियर मोमेंटम कंजर्व रहेगा। लीनियर मोमेंटम क्या है इस वाली सिचुएशन में कंजर्व रहता है। तो अब अगर हम कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम लगाएं इस वाली सिचुएशन के लिए तो क्या होना चाहिए, P initial is equals to P final. अब अगर हम यहाँ देखें तो इनिशियल मोमेंटम तो जीरो है यहाँ पर और फाइनल मोमेंटम क्या है, पहले तो हम लिखते हैं इसका मास, कैनन बॉल का मास क्या है 1.5 किलोग्राम और वो जा रहा है 60 मीटर पर सेकेंड से आगे, प्लस जो कैनन है उसका मास क्या गिवन है हमें 150 और इसकी वेलोसिटी तो हमें पता लगानी है कि वो क्या होगी। अब अगर हम इस वाले क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा 150 v plus 90 is equals to zero. तो यहाँ से क्या आ जाएगा, v की वैल्यू हमारे पास में आएगी minus point six metre per second.
तो v की वैल्यू तो आ रही है हमारे पास में minus point six metre per second. यहाँ पर ये माइनस साइन क्या बता रहा है हमें कि कैनन इस वाली स्पीड से पीछे की साइड में जाएगी, मतलब वो रिकॉइल होगी इस वाली स्पीड से। और हमें क्वेश्चन में क्या बताना था कि कैनन की स्पीड क्या होगी यहाँ पर। तो फिर स्पीड तो क्या है, एक मैग्नीट्यूड है, मतलब ये पॉजिटिव क्वांटिटी होती है, तो हमें यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यू लिखनी है यहाँ पर कि वो क्या होगी। हमें डायरेक्शन नहीं बतानी, स्पीड के अंदर क्या डायरेक्शन नहीं आती, वेलोसिटी के अंदर डायरेक्शन आती है। और उसके अंदर नेगेटिव, वेलोसिटी में नेगेटिव आने का मतलब ये था कि वो पीछे की साइड में जा रही है, उसकी डायरेक्शन अपोजिट है कैनन बाल के रेस्पेक्ट के अंदर। तो फिर हमारा आंसर होगा point six metre per second, मतलब option three. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।